बिहार में बड़ा राजनिती खेला होगा अब ये चर्चा हर आमोखास में सुरू हो चुकी है कुर्णी चुनाव परिणाम आने के बाद से बिहार की राजनित को हलाकि देखिए बार बार ये बात कही जा रही है कि कुर्णी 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 लेकिन कुर्णी से मतलब नहीं है मतलब है कि कुर्णी जो है वो बिहार का मिरर आइना है हम ये बात आपको बार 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 बता रहे हैं कारण कि वहाँ जातिय समीकरण है और जिस अधार पर बिहार में वोटिंग होती है चुनाव होते हैं राजनितिक दल अपना पूरा ध्यान केंद्रित करते हैं वो है जातिय समीकरण और जातिय समीकरण अगर देखा जाए तो कुर्णी से बेहतर कहीं नहीं है क्योंकि यहां सभी का बराबर बराबर हिस्सेदारी है अगरा पिछड़ा, हिंदू, मुसल्मान जो भी आप करके देख लीजिए पाटियों के अपने जो समीकरण है हिंदूत्यों का, महिला वोटरों का एमवाई का, लवकुस का OBC का, EBC का सारे समीकरण महां एकदम बिल्कुल ऐसे हैं जहां काटे की टकर होती है और रिजल्ट भी आप देखे होंगे काटे की टकर तो हुई सुरू से आपने देखा 23 राण का कांटिंग हुई उसमें क्या कुछ हुआ लेकिन अब इन सब बातों से अलग जो एक चर्चा सुरू हो गई है और जिसको ले करके कहीं न कहीं नितीश कुमार गुसे में आ गये हैं और उन्होंने यहां तक कह दिया है कि यह चलने वाला नहीं है एक तरफ जहां नितीश कुमार ने कुर्दी के हार को पूरी तरह से अब उमिदवार के उपर थोप दिया तो क्या उस उमिदवार की जानकारी नितीश कुमार को नहीं थी उनका इन्पुट इतना कमजोड था कि नितीश कुमार को एक उमिदवार चुनने में उसके कमियों और उसके अच्छाईयों को नहीं जान पाए या फिर नितीश कुमार पर ये उमिदवार थोपा गया या ये बात हैं जो कही जा रही है कि जबरदस्ती नितीश कुमार ने भातिये जनता पाटी से टकर लेने का इसलिए सोचा कि इसमें मकसद छीपा हुआ था कि रास्तिये जनता दल का एक विधायक न बढ़े अब इसमें सच्चाई क्या है तो नितीश कुमार ही बता सकते हैं लेकिन हकीकत यह है कि नितीश कुमार ने कुर्णी चुनाव परिनाम को लेकर के इसपस्ट किया है कि उनके उमिदवार जो थे परत्यासी जो थे उसको लेकर के जबरदस्त विरोध था तो जब विरोध था तो आपने टिकट क्यों दिया था आपके पास कोई दूसरा उमिदवार नहीं था आपके पास तो उमिदवार थे आप अपनी ही पार्टी से अनिल सहनी की पत्नी को दे सकते थे मुके सहनी आपके पास सबसे बढ़िया भी कल्ब थे उनको दे सकते थे लेकिन नितीश कुमार ने ऐसा नहीं किया अब इसका दंस नितीश कुमार को जहलना पड़ रहा है कि नितीश कुमार के खिलाफ एक तीसरे फ्रंट की तैयारी शुरू हो चुकी है हम अलगतार आपको बता रहे हैं और सबसे पहले भारत लाइब ने इस बात कर खुलासा किया था कि वो तीसरे फ्रंट की सुखबुगाहट जो है वो तेज हो चुकी है भारते जंता पार्टी और नितीश कुमार से अलग एक गठबंधन बनाने की तैयारी चल रही है जो गठबंधन आने वाले 2024 के चुनाव में और 2025 के चुनाव में भारते जंता पार्टी के अगर तीसरा फ्रंट बनता है तो इसमें नितीश कुमार के लिए कोई अस्थान नहीं है जैसा कि जानकारी मिल रही है कि तीसरे फ्रंट की जो लिस्ट है उससे नितीश कुमार का नाम हटा दिया गया है अब हम अगली ख़बर में आपको आज बताएंगे भीतर की बात में बहुत सारे खुलासे करेंगे भीतर की बात में हम कई मुद्दों पर आपसे बातचीत करेंगे जो बहुत जल्द हम आपके सामने ले करके आ रहे हैं इस एपिशोड के बाद आज ही हम आपको बताएंगे और भीतर की बहुत सारी जानकारी हमारे पास आई है जो इस बात की नितीश कुमार ने जो अपने राष्टी खुले अधिवेशन में जो बाते कही उन बातों में कितना दम है और कितनी बाते नितीश कुमार छुपा रहे थे अपने कारेकर्टाओं का होसलाब जाई कर रहे थे एक तरफ जहां नितीश कुमार को आरसीपि सिंग की कमी महसूस हो लेकिन उनके चेहरे के हाव भाव और उनकी जो भासा है जो बयान दे रहे हैं वो बहुत कुछ कर रहे हैं यहां सबसे बड़ी बात है कि नितीश कुमार के करीबियों ने जिस पर नितीश कुमार इस सरकार का दारोमदार है वो भी अब नितीश कुमार से इस चुनाव के प पाइदा के जगा पर नुक्सान हो रहा है भले वो सरकार में रहें लेकिन आगे का रास्ता उनका बंद होता न जरा रहा है ऐसी राजनीत करना कोई नहीं चाहेगा तो ऐसे इस्थिति में थर्ड फरंट में कौन-कौन सामील है किसके किसके नाम आ गए है नितीश को छोड़ क का हिस्सा होंगे और ऐसा हुआ अगस्त में आज से चार महीने पहले जब नितीश कुमार ने महागडबंधन के साथ सरकार बनाई तो G23 में सामील होने के लिए वो दिल्ली गए थे और दिल्ली में उन्हें सोनिया गांदी से राहूल गांदी से बातचित किया था यानि वह अचीन ना बी हमारी खबरे सच हुई अब तीसरे फ्रंट की बात सबसे पहले भारत लाइब ने शुरुआत किया और इस तीसरे फ्रंट की शुरुवात हमने पांस दिन पहले शुरू किया था जब कुर्णी का चुनाव परिणाम आया था और हमें ये ख़बर मिली थी भीतर की बात हमने की थी कि अंदर ही अंदर ये ख़बर मिल रही है कि तीसरे फ्रंट की सुगवाध टेज हो गई है जो नितीश कुमार और भारते जंता पाथी के विरुद्ध होगी जिसकी चर्चा कहीं नितीश कुमार ने अपने खुले अधिवेशन म बनाएंगे लेकिन नितीश कुमार पर भरोसा कौन करेगा सबसे बड़ी बात यह है बार बार वो चिला चिला कर कहते हैं जूट को कितना भी जोर से चिलाएगा तो सच नहीं हो जाएगा ऐसे इस्तिती में नितीश कुमार का पिछले दो महिना से इस फ्रंट को बनाने का ज तो यहां तक जा रहा है कि इस तीसरे फ्रंट में भाजपा और नितीश के कारण लोग अलग होना चाहते हैं जिसमें नाम बहुत सारे हैं इसमें मुके सहनी का नाम आ रहा है प्रसांत किशोर का नाम आ रहा है इसके साथ-साथ इसमें आर सिपि सिंग का नाम आ रहा है इसम कि प्रसांद की सोर और कॉंग्रेस का एक गठ जोड जो है वो काम करना सुरू कर चुका है वो प्रसांद की सोर जिस तरह से भारती जंतापाटी और नितीश कुमार पर बराबर हम लावन हैं जिस तरह से वो बखिया उधेड रहे हैं नितीश कुमार और तेजसु यादो के इ देख लीजिए, 2015 का चुनाओ देख लीजिए, इन सारे चुनाओं में प्रसांद किशोर के साथ बिहार के कई दल जूरते रहें, मिलते रहें, और देश बर में प्रसांद किशोर के स्विकारता है, अब ऐसे इस्तिती में प्रसांद किशोर ने ये भी बात कहा था, कि नजर आ रही है कि बिहार में तीसरे फ्रंट के सुगार्ट से बरियार खेला होगा और ये खेला 2024 में नजर आ सकता है अगर ये वीडियो पसंद आई और रुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से स्वरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़वर रुवा मुफ में मिल जाई अगर रुवा पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कल चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद